गुड मॉर्निंग क्वीन संडे की इस सुंदर सा, एक सुंदर से भोर में, इस सुंदर से दिन में जहाँ हम बहुत रिलैक्स करते हैं, अपने आप को इजी फील करते हैं और कोशिश करते हैं कि जितना भी कुछ हम लोगों ने तमाम दिनों में, हफ़्ते भर में सोचा है, वो सब हम पूरा करें संडे के दिन। क्योंकि आफ्टर ऑल भाई एक छुट्टी आती है पूरे हफ़्ते में। उस दिन क्यों ना अपने सारे के सारे जो हमने जिन कामों को कम इंपॉर्टेंस दी थी या सोचा था कि इन कामों को बहुत अच्छे से मन लगा के कंप्लीट करेंगे, वो हमने संडे के लिए रखे होते हैं। हुँ? और क्योंकि अगला ही वीकेंड हमारा फेवरेट फेस्टिवल है दिवाली। भाई दिवाली फेवरेट बहुत सारे कारणों से बन चुका है हम भारतीयों के लिए। पहला कारण, ये जिस मौसम में आता है, इसमें ना तो ज़्यादा सर्दी होती है, ना गर्मी। आहा हा, बस पंखे की हवा में बैठ जाओ और आराम से लुत्फ उठाओ पूरे के पूरे त्योहार का। ना एसी की चिक चिक ना रजाई की झिकझिक, बस आराम से इजीली मना सकते हैं। <laughs> सेकंड पॉइंट, दिवाली में कितनी तरह की लाइट्स देखने को मिलती हैं। लाइट्स कहीं ना कहीं हम लोगों का आकर्षण ले ही लेती हैं क्वींस, क्यों, क्या कहती हो? <laughs> सो लाइट्स, दिए, हैंडीक्राफ्ट्स, घर को सजाना ऑफिशियली एक ऐसा टाइम जब हमें अपने बहाने नहीं मारने पड़ेंगे कोई चीज खरीदने के लिए। भाई सबसे बड़ा बहाना पहले से ही तैयार है कि दिवाली आ रही है, घर को एक नया लुक तो देना ही है ना, तो इसीलिए ये भी खरीद लिया, वो भी खरीद लिया, इस कॉर्नर का लैम्प शेड चेंज कर दिया, वो स्टडी टेबल बड़ा पुराना हो चुका है उसको हटाओ, उसकी जगह पे कुछ नया लगाओ, ये झूमर शायद बदलने का समय आ चुका है, दस साल हो गए हैं ये झूमर, हाँ देखो दीवारों का पेंट भी खराब हो रहा है, चलो पेंट करा लेते हैं, कर्टन्स चेंज करा लेते हैं, पता नहीं कितना कुछ हमारे दिमाग में आता है, क्या कहती हो? <laughs> लेकिन क्वींस, दिवाली का बेस्ट पार्ट जो मेरी क्वींस सबसे ज्यादा एंजॉय करती हैं, क्योंकि इस समय मेरी क्वींस अकेली नहीं होती, इस समय मेरी क्वींस के साथ पूरा परिवार जुट जाता है। एकजुट होकर फैमिली टाइम पिकनिक मनाने या खाना खाने में नहीं बिताया जाता, बल्कि घर की सफाई करने में बिताया जाता है। बच्चे से लेके बूढ़े तक घर की सफाई में लगे होते हैं। हर कोई अपने कमरे के हर कॉर्नर को लगा हुआ वो छोटा सा स्पाइडर का जाला तक निकाल देना चाहता है। <laughs> बच्चे अपनी किताबों के कवर्स चेंज कर रहे होते हैं या किताबों का स्टडी टेबल, अपना <clears throat> खिलौनों को किस तरह से सजाना है, दिवाली वाली रात हर एक का कमरा कैसा दिखना चाहिए, लिविंग रूम में क्या-क्या होना चाहिए इत्यादि, ये सारी चीजें घर का हर मेंबर सोच रहा होता है।
तो मैंने सोचा क्यों ना दिवाली से सात दिन पहले, यानी कि आज के दिन, शुरुआत की जाए diwalikisafai की। <laughs> diwalikisafai बाहरी तौर पे तो हम कर ही रहे हैं, शायद काफी सारी क्वींस बहुत टाइम से लगी हुई हैं बाहरी तौर पर diwalikisafai करने में, अपने घर के हर कॉर्नर को सुंदर बनाने में। लेकिन अंदरूनी सफाई, जहाँ से एक्चुअल सफाई की शुरुआत होती है, वो सफाई तो हमें आज से शुरू करनी है। हम्म, जितनी भी क्वींस बाहरी सफाई को और ज्यादा जगमग और सुंदर करना चाहती हैं, सबसे पहले एक सीक्रेट शेयर कर रही हूं तुम लोगों के साथ कि वो बाहरी सफाई की भी शुरुआत हमारे अंदर की सफाई से होती है। जैसे जैसे क्वींस ह्यूमैनिटी में, मानवीय दिमाग में, मानवीय शरीर के अंदर बुरे ख्यालात, बुरी इंटेंशंस, बुरे भाव बढ़ने शुरू हुए, वैसे वैसे जो बाहर की दुनिया है वो हमारे इंटरनल वर्ल्ड का एक रिफ्लेक्शन होती है। तो वैसे वैसे बाहर की दुनिया में अडल्ट्रेशन, पोल्यूशन, करप्शन इत्यादि जैसी चीजें बढ़ने लगी। यानी कि बाहर का कचरा कहीं ना कहीं हमारे अंदर के कचरे को डिपिक्ट करता है। दिवाली में मेरी क्वींस का सबसे पहला काम क्या होता है, अगर हम खुद से पूछें तो? सबसे पहला काम होता है कि हम अपने पूरे घर को डीक्लटर करते हैं, यानी कि अनवांटेड चीजों को, अनवांटेड या एक्सेस में पड़ी हुई या कुछ ऐसी चीजें जो हमने महीनों भर से यूज नहीं करी, कई बार तो स्टोर के अंदर घुसे हुए ही हमें महीने हो जाते हैं, तो कुछ ऐसी चीजें पड़ी होती हैं जिन्हें हमने सालों से देखा भी नहीं, यूज करना तो बहुत दूर की बात है, है कि नहीं, है ना? तो ऐसी चीजों से अपने घर को आजादी दिलवाना हमारा पहला कार्यभार बन जाता है दिवाली के दिन। दिवाली की सफाइयों के दौरान मेरी क्वींस कुछ दिल पे पत्थर रख के कुछ ऐसे अपने पुराने कपड़े, अपने पुराने जूते, कुछ बैग्स, कुछ एकदम ब्रांड न्यू आइटम्स जो कभी भी टच नहीं करी और कहीं ना कहीं मन कह रहा है कि अब तो टच करनी भी नहीं है, इनका हमारे घर में कोई यूज नहीं है क्योंकि इससे कुछ बेटर है हमारे पास ऑलरेडी, तो हम शायद ये यूज नहीं करेंगे। तो दिल पे भाई बड़ा सा पत्थर रख के हम मान ही जाते हैं कि इन सारी चीजों को उठा के अब बाहर दे देना चाहिए, हाँ, क्या पता किसी और के यूज आ जाए। तो बिल्कुल वैसे ही क्वींस अपने अंदर की सफाई भी आज हम डीक्लटरिंग से शुरू करेंगे। यानी कि आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ साझा कर रही हूं कि कैसे हम अपने अंदर से ऐसी चीजों को हटा सकते हैं जिनकी हमें बिल्कुल जरूरत नहीं है और फालतू में ही हमारे अंदर के स्पेस को वो चीजें घेरे हुए हैं।
इसके अंदर सबसे पहला जो भाव जो हमारे अंदर बेकार में ही जगह बनाए हुए है, क्वींस, सबसे पहले बीच में माफी चाहती हूँ क्योंकि मैं आज अपने उस वाले घर में नहीं, इस वाले घर में बैठी हूँ, यानी कि मैं आज अपने ससुराल आई हुई हूँ और यहाँ पे बहुत सारे बच्चे, ये सारे के सारे बच्चे इकट्ठे हो जाते हैं, सारे कजन्स इकट्ठे होके इतना घमासान शोर मचाते हैं कि तुम्हें पीछे से बहुत सारी आवाजें सुनाई दे रही होंगी, उन्हें कृपया अवॉइड करो और हमारी इस वार्तालाप पे ध्यान देना। हाँ <laughs> तो चलो आगे बढ़ते हैं। हम्म तो हमारे अंदर सबसे बड़ा ऐसा कौन सा पॉइंट है जो बेफालतू में ही हमारे अंदर, घर के अंदर जगह बनाए हुए है, हमारे मन और शरीर रूपी घर में जगह घेरे हुए है ये पॉइंट। वो पॉइंट है सेल्फ क्रिटिसिज्म। सेल्फ क्रिटिसिज्म बहुत अलग-अलग तरीकों से हमारे अंदर पनपता है। फॉर एग्जाम्पल, आज भाई मैं नहा धो के, एक तो मैं अपने ससुराल वाले घर में हूं इसलिए मैंने सुंदर सा सूट पहना, दूसरा मुझे वीडियो बनाना था, अपनी क्वीन से बात करनी थी और दिवाली का उपलक्ष्य में ये वीडियो सीरीज शुरू हो रही है, diwalikisafai. तो diwalikisafai के लिए मैंने सोचा कि क्यों ना आज शुरुआत में एक इस ब्राइट ऑरेंज कलर कलर से करूं। अब जैसे ही मैंने सूट पहना तो क्वींस, ये सूट कभी कहीं से टाइट, कभी कहीं से टाइट <laughs> पहनने लगी तो मेरा अनुमान था कि ओह इस बार तो ये बहुत आराम से आ जाएगा, मैंने तो वेट लूज कर लिया है। लेकिन भाई जब पहना तो सच्चाई सामने उभर के आई कि एक्चुअली वेट लूज नहीं किया है, दो चार किलो गेन ही हो गए लगता है। <laughs> और मन में पनपे अलग-अलग ख्याल, आजकल मैं ऐसा क्या खाने लगी हूँ जिसकी वजह से मेरा ये जो पुराना सूट है मुझे पूरा नहीं आ रहा है, आजकल मैं ऐसा क्या गलत कर रही हूँ, शायद मैंने अपना एक्सरसाइज शेड्यूल कम कर दिया है, शायद मैंने गलत तरीके से एक्सरसाइज करना शुरू कर दिया, शायद मैं ना खाती बहुत हूँ, शायद है ना मेरा काम में ना मन ही नहीं लगता आजकल, हाय मैं इतनी मोटी क्यों हो गई, हाय मैं इतनी भद्दी दिखती हूँ। मैं जाके सबसे पहले इनसे यही पूछने वाली हूँ कि क्या मैं मोटी हो गई हूँ, अगर मैं मोटी हो गई हूँ तो मुझे क्या करना चाहिए, वगैरह वगैरह जैसे ख्याल हमारे दिमाग में घर करने लगते हैं। ये होते हैं सेल्फ क्रिटिकल थॉट्स। मैं ये नहीं कहती कि हमें अपने आप का ध्यान नहीं देना चाहिए या अपने आप को चेक्स नहीं देने चाहिए टाइम टाइम पे, लेकिन क्वींस अपने आप की ही क्रिटिसिज्म का जब ताना बाना बुनना हम शुरू करती हैं तो शायद ही कोई चीज है जो इसे अंत करने में हमारी मदद करे। ये तो केवल एक हिस्सा है, मोटापा या जरूरत से ज्यादा पतला होना। ऐसी बहुत सारी क्वींस हैं जो क्लिनिक में मेरे पास आती हैं जो मुझे बताती हैं कि डॉक्टर शिवांगी कुछ ऐसा बताइए कि मुझे वेट गेन हो जाए, और हमारा पहला डायलॉग क्या होता है, बहन मेरे से थोड़ा सा ले ले। <laughs> लेकिन क्वींस ऐसी भी क्वींस हैं जो अपना वेट गेन करना चाहती हैं और ज़्यादातर क्वींस हैं जो अपना वेट लूज करना चाहती हैं। उसके बाद कभी शीशे में देखा तो झुर्री दिख गई अपनी, कभी अपना पिगमेंटेशन दिख गई चेहरे पे, कभी भाई क्वींस को किसी ने कुछ ऐसा बोल दिया कि तुम करती क्या हो, घर पे तो रहती हो, तो क्वींस को अपने ऊपर डाउट हो जाता है, सेल्फ क्रिटिसाइज करने लगती हैं कि क्यों मैंने इस परिवार की खातिर, अपने बच्चों के खातिर, अपने हस्बैंड के कहने में आके अपनी जॉब छोड़ी, क्यों किया मैंने ये सब, इन सब ये सारी चीजें सुनने के लिए, क्या इसी के लिए बनी हूँ मैं, क्या मुझे यही सब सुनना है लाइफ में, वगैरह वगैरह। ऐसे बहुत सारे चीजें हैं हमारे चारों तरफ जिसके कारण हम सेल्फ क्रिटिसिज्म में उतर पड़ते हैं और ज्यादातर ये चीजें अन्य के डर के वजह से होती हैं कि अन्य क्या कहेंगे, सोसाइटी क्या कहेगी, समाज कैसे रिस्पॉन्ड करेगा, रिएक्ट करेगा हमारे इस हरकत, हमारे इस न्यू लुक, हमारे इस डिसीजन के ऊपर, और उसी कारणवश हम सेल्फ क्रिटिसिज्म से भरते चले जाते हैं। सबसे पहले जो हमें करना है ना क्वींस, वो इस सेल्फ क्रिटिसिज्म के थॉट को डीक्लटर करना है, अपने मन से, अपने शरीर से। और उसके लिए क्या करेंगी मेरी क्वींस, एक बहुत ही ब्यूटीफुल सी एक्सरसाइज है। हम्म सबसे पहले तो एक पेन और पेपर उठाएँगे और अपने लिए रोजाना एक चिट्ठी लिखेंगे, प्यार भरी, विश्वास भरी, एक प्यारी सी दोस्त से दूसरी दोस्त के नाम एक चिट्ठी। फर्क इतना है कि इसमें दोस्त तुम खुद ही हो और तुम खुद ही को चिट्ठी लिख रही हो। उस चिट्ठी में तुम अपने हर, हर सेल्फ क्रिटिसिज्म वाले पॉइंट को मेंशन करके उसके विपरीत दूसरा पॉइंट अपने आप को समझाओगी, जैसे कि तुम किसी अन्य अपनी दोस्त को समझाओगी। मान लो तुम्हारे साथ ही तुम्हारी एक और दोस्त बैठी है, शिवांगी नंबर टू, तुम्हारे लिए क्वीन नंबर टू, हम्म और उसका वजन भी लगभग इतना ही है, उसकी हाइट इतनी है, वो इस कलर का सूट पहन के बैठी है, वगैरह वगैरह वगैरह। तो तुम उसे क्या-क्या अच्छे पॉइंट्स बताओगी उसके बारे में, वो सारे पॉइंट्स एक एक करके क्रिटिकल पॉइंट के सामने तुम्हें लिखने हैं और अपने आप को बहुत प्यारी सी चिट्ठी लिखनी है कि तुम इतनी सुंदर हो, इतनी प्यारी हो, तुम्हारी हँसी, तुम्हारे दांत एकदम मोतियों जैसे, हाँ तुम्हारा वेट शायद एक दो किलो बढ़ गया हो, लेकिन उसकी वजह से तुम्हारे फेस पे चबीनेस आ गई है, जिसकी वजह से तुम्हारी स्माइल और भी बेहतरीन लगने लगी है। हाँ शायद तुम्हारे बाल थोड़े से सफेद ज्यादा हो गए हैं, लेकिन अरे यार ये भी कोई टेंशन लेने की बात है, कलर करा लो। और अगर कलर नहीं कराना तो ये सफेदी भी कहीं ना कहीं तुम्हारे एक्सपीरियंस को झलका रही है, तुम पे बहुत सूट कर रही है। अरे रिंकल्स, इनका क्या चिंता करनी है यार, रिंकल्स आज नहीं तो कल पड़ने ही थे। अरे जितना ज्यादा हंसोगी, जितने ज्यादा अपने फेशियल एक्सप्रेशंस को यूज करोगी, तुम्हारा फेस उतना ही एक्टिव रहेगा। और रिंकल होते हुए भी तुम चारों तरफ चमक बिखराती हो, पता है तुम्हें।
अच्छा तो क्या तुम्हें किसी ने ऐसे बोल दिया कि तुम घर पे ही बैठी रहती हो? अरे महारानी हो, अगर उनको लगता भी है कि घर पे बैठी हूँ तो हाँ बैठी हूँ घर पे, खूब ऐश मारती हूँ, खूब मजे करती हूँ, घर का काम करती हूँ तो अपने लिए करती हूँ, अपनी खुशी से करती हूँ। जो भी डिसीजन लिया मैंने अपनी खुशी खुशी से लिया है ना। तुमने अपनी खुशी से लिए ना सारे डिसीजंस। अगर तुम्हारी खुशी ना होती तो कोई भी तुम्हें फोर्स नहीं कर सकता था ये डिसीजन लेने के लिए। इसलिए मेरी प्यारी सी सहेली मुस्कुराओ, तुम एक परफेक्ट क्वीन हो, परफेक्ट, क्योंकि परफेक्शन हर एक की नजर में अलग अलग है और मेरी नजर से अगर देखो तो तुम परफेक्ट हो। इस तरीके के प्यार भरे चिट्ठियां अपने आप को तुरंत से लिख डालो। उसमें अलग अलग पेन्स का यूज करो, अलग अलग टिप्पणियों का यूज करो, चाहो तो कुछ कुछ कटिंग्स भी कट करके लगा सकती हो। हुँ? दूसरा नंबर, आप जब भी अपने आप को शीशे में देखो, चलते फिरते उठते बैठते सोते जागते, जब भी खुद को शीशे में देखो तो पॉज करके अपनी कमियां देखने के लिए मत पॉज करना। पॉज करके रुक कर ध्यान से देखना कि तुम कितनी सुंदर हो, कितना प्यारा है, कितना सुडौल है तुम्हारा शरीर, कितने सुंदर है तुम्हारे नयन नक्श, तुम्हारे हाथ पैर, तुम्हारे स्किन का कॉम्प्लेक्शन। अपने आप को कॉम्प्लीमेंट दो। फिर देखो कि कितने कर्मठ हैं तुम्हारे हाथ, कितना काम करती हो तुम, चाहे वो दूसरे रियलाइज करें या ना करें, तुम रियलाइज करती हो खुद के लिए कि तुम कितना काम करती हो और तुम्हारे काम की क्या इंपॉर्टेंस है, क्या वैल्यू है। आज हम ऐसी दुनिया में जी रहे हैं जहां पे हर काम की वैल्यू पैसे से लगाई जाती है, लेकिन नहीं, मेरी क्वीन समझदार है, वाइज है, वो देख सकती है कि काम की वैल्यू पैसे से नहीं बल्कि संतुष्टि से और खुशी से मापी जाती है। और तुम अगर संतुष्ट हो, खुश हो, तो उससे ऊपर और कुछ नहीं चाहिए मेरी प्यारी। इस तरीके से इन दोनों मेथड्स को अपना के धीरे धीरे तुम अपनी सेल्फ क्रिटिसिज्म को डीक्लटर कर सकती हो। साथ ही साथ सेल्फ क्रिटिसिज्म के थॉट्स जैसे जैसे तुम्हारे पास आते हैं, तुम ये भी देख सकती हो, जान सकती हो कि ये ये एरियाज है मेरी लाइफ में जहां पर मुझे फोकस करने की जरूरत है। अगर मैं इन चीजों को नापसंद करती हूं अपने बारे में तो क्यों नहीं मैं इनके लिए कुछ करना चाहती, और अगर मैं कुछ नहीं कर रही हूं इसका मतलब मुझे एक्चुअल में ये नापसंद नहीं है, ये एक्चुअली मुझे सिर्फ इसीलिए हिट कर रहे हैं क्योंकि लोगों द्वारा बोला गया है। तो क्या मैं लोगों के लिए जी रही हूं? नहीं यार। क्या लोग आएंगे मुझे संभालने के लिए जब मैं रो रही होंगी फूट फूट के अपने आप को लेकर? No, never. They will laugh, they will smile, they will be happy. तो मुझे क्यों करना है ये काम? <laughs> मुझे क्यों ऐसा काम करना है जो केवल और केवल लोगों से शुरू होकर लोगों पे एंड होता है? मुझे तो वो करना है जो मुझसे शुरू होकर मुझी पे एंड हो। हुँ? <laughs> तो इस तरीके से ये होता है हमारा स्टेप नंबर वन।
Declutter yourself, declutter your mind, your body, your soul. और इसके इस एक स्टेप से तुम्हारी अंदरूनी diwalikisafai शुरू हो जाती है मेरी प्यारी। और जैसे ही तुम अपने आप के बारे में अच्छा अच्छा महसूस करना शुरू करोगी, अपने आप के बारे में अच्छा अच्छा फील करना शुरू करोगी, तुम्हें दिखाई पड़ेगा कि तुम्हारे चारों तरफ ज्यादा रोशनी, ज्यादा सफाई, ज्यादा खुशियां बिखरती चली जा रही हैं। हाँ सच में, क्योंकि जो अंदर है ना वही बाहर रिफ्लेक्ट करता है। बस इतना सा फंडा याद रखना। दोबारा आऊंगी बहुत जल्दी दूसरे नंबर की diwalikisafai लेकर, ठीक है? तब तक के लिए तुम क्या सोचती हो diwalikisafai के बारे में, अंदरूनी सफाई के बारे में, नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर करना मेरी प्यारी। आई लव यू ऑल। अपना ध्यान रखना। diwalikisafai मिलकर करेंगे, अंदर और बाहर दोनों। साथ ही साथ पुणे का सेशन है, भूलना मत, 2 नवंबर को। जल्दी से जल्दी रजिस्टर कराओ, क्योंकि वहां पर हम लोग अंदरूनी तौर पे ऐसी सफाई करते हैं, कुछ चंद घंटों के लिए सेल्फ इन्वेस्टमेंट करना बहुत बढ़िया रहता है क्वींस। तो जरूर से जरूर से 2 नवंबर के सेशन के लिए अपने आप को रजिस्टर कर लो। पुणे, नासिक, मुंबई और आसपास के जितने भी एरियाज हैं, सब सब लोग, सारी क्वींस आ जाओ फटाफट से। साथ ही साथ भाई शकुंतला देवी के नाम से मेरी सासू माँ का एक बहुत प्यारा सा भजनों का चैनल है और वहां पर हम लोग भजन गाते हैं अलग-अलग तरीके के, आप लोगों को डिविनिटी का एहसास दिलाने के लिए। So please subscribe the channel and हम लोगों का एनकरेजमेंट, हमारा मनोबल बढ़ाइए। Thank you so much queens. मैं फेसबुक पर हूँ, वहां पे आप मात्र लाइक या फॉलो करके मुझे, आ, मेरे QUEENINTHEMAKING या इन, इस क्वीन फैमिली का हिस्सा बन सकती हैं। इंस्टाग्राम और ट्विटर पे भी मैं बहुत बार पर्सनल चैटिंग के लिए आती हूँ। और भाई सबसे इंपॉर्टेंट, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करना मत भूलना। अगर ये वीडियो पसंद आया है और सब्सक्रिप्शन के बाद एक बेल आइकॉन आएगा, उसको जरूर से दबा देना, ताकि जैसे ही थॉट मेरे दिमाग में आए मेरी क्वींस तक भी फटाफट से पहुंच जाए। आई लव यू, अपना ध्यान देना, बाय।